हेलो इंसान, क्या हाल चाल है? I hope आप सभी अच्छे होंगे और घर में एकदम सुरक्षित होंगे। तो आज जो हम चैप्टर की बात करने जा रहे हैं वो है आपका एकदम all new chapter, that is human health and disease. आज के लेक्चर में हम इसके इंट्रोडक्शन की बात करेंगे टोटली। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को बिना कोई भी टाइम वेस्ट करे। तो बात करते हैं हेल्थ की पुराने हिस्ट्री में क्या इसकी डेफिनेशन थी, क्या हाइपोथेसिस थी, क्या लोग मानते थे, तो उसकी हम बात करने जा रहे हैं इधर में। सो, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि हेल्थ क्या है और हेल्थ के बारे में लोग पहले क्या मानते थे। तो हेल्थ के बारे में पहले लोग ये मानते थे कि हेल्थ कुछ नहीं है, बस एक बैलेंस है। किस किस के बीच में? आपकी माइंड और आपके बॉडी के बीच में एक बैलेंस है। अगर आपका माइंड और आपकी बॉडी अच्छे से इसमें संतुलन बना हुआ है तब तो आप हेल्दी हैं, और अगर आपके बॉडी और माइंड के बीच में बैलेंस नहीं बना हुआ है तो आप हेल्दी नहीं हैं। इस डेफिनेशन को देने के पीछे दो सिस्टम का हाथ था। एक तो सिस्टम था आपका इंडियन आयुर्वेदा सिस्टम, और दूसरा सिस्टम नहीं, ये एक साइंटिस्ट ही हैं जिनका नाम है हिपोक्रेट्स, तो इनको हम फादर ऑफ मेडिसिन ही बोलते हैं, ठीक है। तो इनका दोनों का इन्वॉल्वमेंट है इस हाइपोथेसिस के पीछे, ठीक है। तो पहले यही माना जाता था, लेकिन इससे चीजें बहुत ज्यादा क्लियर नहीं हो रही हैं। हालांकि मैं इसको गलत नहीं बोल रहा हूं, लेकिन इससे चीजें बहुत ज्यादा क्लियर नहीं हो रही हैं। अब धीरे धीरे टाइम के साथ चीजें और ज्यादा क्लियर होती गई और हमें पता चला कि हेल्थ कुछ और ही है, सिर्फ इतनी सी डेफिनेशन हेल्थ के लिए सफिशिएंट नहीं है। अब जैसे धीरे धीरे चीजें एनालाइज होती गई, पता चलती गई, तो जैसे सबसे पहले आए विलियम हार्वे, जिनको हम फादर ऑफ ब्लड सर्कुलेशन भी बोलते हैं, तो इन्होंने डिस्प्रूव किया इस हाइपोथेसिस को, क्योंकि चीजें और ज्यादा ओपन अप होने लग गई, ठीक है। ये चीज भी हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे। एक चीज मैं आपको अभी ही बताने जा रहा हूं, जैसे कि जो माइंड है, माइंड का काम क्या है? माइंड का काम है बॉडी को इन्फ्लुएंस करना दो सिस्टम की मदद से बस। जैसे कि जैसे कि माइंड का बस काम क्या है, जैसे हमारी ये बॉडी है तो इस बॉडी को कंट्रोल दो ही तरह से किया जाएगा। तो हमारी बॉडी में एक तो है नर्वस सिस्टम और एक है endocrine system. Nervous system body को कंट्रोल करता है नर्व इंपल्सेस के द्वारा, नर्व इंपल्स जो आपने पढ़ा हुआ है एक्शन पोटेंशियल इलेवेंथ क्लास में। एंडोक्राइन सिस्टम बॉडी को कंट्रोल करता है थ्रू थ्रू हार्मोन्स, ठीक है। अच्छा जी, न्यूरल इंपल्स भी छोड़ सकता है नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन की तरह भी फंक्शन करता है, लाइक ये कुछ हार्मोन्स निकालता है, जैसे आपने हाइपोथैलेमस के बारे में पढ़ा होगा। खैर मैं इसके बारे में डिस्कस ज्यादा नहीं करूंगा, आपके सामने ये सब चीजें ऑलरेडी बहुत ज्यादा क्लियर हो चुकी हैं। चलिए जी, तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि माइंड का इतना ज्यादा रोल है नहीं हेल्थ में। माइंड का बस रोल क्या है, माइंड का रोल है आपका बॉडी को इन्फ्लुएंस करने में, ठीक है। फिर हमारी बॉडी के हेल्थ के पीछे कौन सा सिस्टम है, and that system is our immune system.
ठीक है। तो हमारा इम्यून सिस्टम ही है जो हमारी हेल्थ को मेंटेन करता है। अब ये इम्यून सिस्टम के बारे में इन्होंने नहीं बताया अपनी हाइपोथेसिस में, ठीक है। जैसे धीरे धीरे हमने ब्लड पढ़ा और ब्लड के कंपोनेंट पढ़े, लिम्फ, और लिम्फ का फिर सिस्टम पढ़ा, लिम्फेटिक सिस्टम। और आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, इस लिम्फेटिक सिस्टम को ही हम लोग इम्यून सिस्टम बोलते हैं। ओके, I hope आप इस चीज को याद रखेंगे। बहुत बहुत स्मार्ट होते जा रहे हैं आजकल इंसान, ठीक है। चलो जी आगे बात करते हैं। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि पुराने सिस्टम में क्या था और नए में क्या है। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आपको बस इतनी ही नॉलेज की जरूरत है हिस्ट्री में और ज्यादा की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। अब आगे बात करने जा रहे हैं और मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ लाइक कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं हेल्थ को, ठीक है। तो हेल्थ को अफेक्ट करने वाले फैक्टर हैं सबसे पहले जेनेटिक डिसऑर्डर। आपने इन सब के बारे में जेनेटिक्स वाले चैप्टर में पढ़ लिया होगा, फिर भी बता देता हूं, ऐसे डिसऑर्डर जो पेरेंट्स से उनकी नेक्स्ट जनरेशन में जाते हैं, ठीक है ना, पेरेंट्स से उनकी ऑफस्प्रिंग में जाते हैं, उनको हम जेनेटिक डिसऑर्डर बोलते हैं। लाइक अगर पेरेंट को कोई भी म्यूटेशन हो रखा है उसके अंदर, तो उसके बच्चे के अंदर वो बीमारी ट्रांसफर हो जाएगी, ठीक है। और ट्रांसफर कैसे होता है ये सब आपने रेस्ट उसमें रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में पढ़ लिया था। Now the next factor is infection. I hope आप सभी को इन्फेक्शन की डेफिनेशन पता होगी। अगर नहीं पता है तो अगर हमारी बॉडी के अंदर हमारी बॉडी के अंदर अगर कोई भी पैथोजन बाहर से एंटर कर जाए, कोई भी पैथोजन अगर बाहर से एंटर कर रहा है, लाइक कोई भी pathogen, pathogen is what, pathogen is a disease causing agent. मैंने डी सी ए लिख दिया है, हालांकि इन टर्मिनोलॉजीज का ज्ञान भी मैं आपको जल्दी ही दे दूंगा। ओके, तो इन्फेक्शन क्या है, एक पैथोजन की एंट्री अगर बॉडी के अंदर हो जाए, ठीक है, पैथोजन क्या फैलाते हैं, बीमारियां फैलाते हैं। तो अगर पैथोजन हमारे शरीर में जाएगा तो सीधी सी बात है बीमारी फैलाएगा, और बीमारी फैलाएगा तो हमारी हेल्थ अफेक्ट होगी। और जेनेटिक डिसऑर्डर तो मैंने आपको बता ही दिया है, अगर फादर या मदर, मतलब हमारे पेरेंट्स को अगर कोई भी डिसऑर्डर है तो बच्चे के अंदर भी डिसऑर्डर होगा, तो उससे भी उसकी हेल्थ अफेक्ट रहेगी। Now the next is lifestyle, जो कि मान चलो आपके अंदर जेनेटिक डिसऑर्डर के थ्रू कोई बीमारी नहीं आई है और आपको कोई इन्फेक्शन भी नहीं हुआ है, फिर भी आप बीमार पड़ सकते हो। कैसे? तो देखो लाइफस्टाइल से। लाइफस्टाइल क्या है, जैसे आप जीते हो अपनी जिंदगी, मुझे नहीं पता आप अपनी जिंदगी कैसे जीते हो, लेकिन इस चैप्टर को पढ़ने के बाद अपनी जिंदगी कैसे जीनी है जिससे कि आप बीमार ना पड़े। अब स्कूल में जैसे कुछ बच्चे हैं, अगर वो छुट्टी करते हैं या कुछ भी करते हैं, बीमार पड़ते हैं, तो मैं उनको यही बोलता हूं कि भाई बीमारी अगर तुम्हें हो रही है तो इसके जिम्मेदार भी तुम ही हो। तुम बायोलॉजी पढ़ रहे हो और फिर भी तुम लोग बीमार पड़ रहे हो तो तुम्हारी ही गलती है। ओके, आगे बात करते हैं। लाइफस्टाइल में हम बात कर रहे हैं फूड एंड वाटर की। आप कैसा खाना खाते हो और पानी क्या साफ सुथरा पीते हो कि नहीं पीते, ठीक है। फूड एंड वाटर जो आप लेते हो, और रेस्ट और एक्सरसाइज, आप कितना रेस्ट करते हो, कितनी एक्सरसाइज करते हो, ये भी आपकी हेल्थ को अफेक्ट या इंपैक्ट डाल सकता है आपकी हेल्थ पर, ठीक है। लास्ट है हैबिट्स, आपकी कौन कौन सी आदतें आपने अपना रखी हैं या कौन कौन सी आदतें आप छोड़ चुके हो।
ये सब आपकी हेल्थ को अफेक्ट करता है, ठीक है जी। इसके बाद आगे बात करते हैं, यहाँ तक मैंने बेसिक बेसिक नॉलेज देता हुआ चल रहा हूँ कि फैक्टर कौन कौन से अफेक्ट कर सकते हैं हेल्थ को, ठीक है। नोट्स की पी डी एफ आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। चलो जी आगे चलते हैं फटाफट। अब फैक्टर अफेक्टिंग हेल्थ तो मैंने पढ़ा ही दिया है, यहाँ तक कोई भी डाउट है तो कमेंट में डाल देना, या फिर जो मैं अगली लाइव क्लास लूंगा उसमें डाल उसमें पूछ लेना, ठीक है। चलो जी आगे चलते हैं। फिर अब मैं बात बताने जा रहा हूँ आपको हेल्थ की एकदम प्रॉपर डेफिनेशन बनेगी क्या। तो हेल्थ की जो प्रॉपर डेफिनेशन है is health की जो डेफिनेशन है वो ये है कि अगर कोई भी शरीर फिजिकली, मेंटली या सोशली, ठीक है, कोई भी पर्सन है, कोई भी पर्सन, ठीक है, ये फिजिकली भी फिट है, मतलब इसकी बॉडी के सभी ऑर्गन अच्छे से फंक्शन कर रहे हैं, और ये मेंटली भी अच्छा है, ये बहुत जल्दी डरता नहीं है, है ना, एकदम मतलब स्टेबल माइंड का है, और सोसाइटी में भी इसकी है इसकी वैल्यू अच्छी है। जैसे कि जो भी सोसाइटी के लोग हैं वो सब इससे खुश हैं कि हाँ भाई ये बंदा अच्छा काम करता है, सबकी रेस्पेक्ट करता है। तो हेल्थ एक ऐसी स्टेट है जिसमें कि इंसान या कोई भी जीव फिजिकली, मेंटली और सोशली क्या हो, अच्छा हो, ठीक है। अब सर कोई भी जीव मतलब सोशल, मैं सोशल जीवों की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, सिर्फ ह्यूमन की ही बात कर रहे हैं हम, ठीक है। चलो जी, कोई भी ह्यूमन अगर फिजिकली, मेंटली और सोशली क्या है, अच्छा है, तो उसको हम हेल्दी बोल देंगे, अदरवाइज वो हेल्दी नहीं कहलाएगा। हेल्थ का एक मतलब ये नहीं है कि अगर किसी के अंदर कोई बीमारी नहीं है बस, ठीक है, अगर किसी के अंदर कोई बीमारी नहीं है, ठीक है, अगर किसी के अंदर कोई बीमारी नहीं है, मतलब बीमारी नहीं है, या फिर वो फिजिकली पूरा फिट है, उसके सिक्स पैक्स भी हैं, सिक्स पैक्स को ही आजकल मानते हैं, ठीक है, फिजिकल फिटनेस में। तो अगर किसी को कोई बीमारी नहीं है सिर्फ, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो हेल्दी है। हम सिर्फ फिजिकल फिटनेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम उसकी मेंटल फिटनेस और सोशल फिटनेस की भी बात कर रहे हैं, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको पता चल गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। चलो इसके बाद आगे बात करते हैं, और अब बताता हूं मैं तुम्हें बेनिफिट्स क्या हैं अगर आप अच्छी हेल्थ में रहते हैं तो, ठीक है। सबसे पहला बेनिफिट है आपका कि आपकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी, मतलब आप काम ज्यादा कर पाओगे, ठीक है। जो काम आप पहले कम कर पा रहे थे वो काम अब आप ज्यादा कर पाओगे, मतलब कि आपके शरीर से आलस्य खत्म हो जाएगा, लेजीनेस लेजीनेस खत्म हो जाएगी, ठीक है जी। इसके बाद आगे बात करते हैं, और अब मैं तो बताता हूं कि नेक्स्ट है प्रोडक्टिविटी की, जो प्रोडक्टिविटी है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। पहले मान चलो आप कम काम कर पा रहे थे और आपके काम से जो भी प्रोडक्ट आप पहले कम बना पा रहे थे, तो अब आप प्रोडक्ट ज्यादा बना पाओगे, ठीक है।
पढ़ाई ज्यादा कर पाओगे, मतलब बहुत सारी चीजें, प्रोडक्टिविटी आप समझते हो। इसके बाद है इंक्रीज लाइफ, आपकी जो लाइफ है वो भी ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। अगर आप बीमार रहते हो तो पॉसिबल चांस है कि आपकी लाइफ स्पैन कम रहेगी, लेकिन अगर आपको अपनी लाइफ को ज्यादा बढ़ाना है तो हेल्दी रहना पड़ेगा। जैसे कि बाबा रामदेव हैं, ठीक है, रामदेव जी क्या बोलते हैं, मैं ना डेढ़ सौ साल तक जी लूंगा आराम से। इतना कॉन्फिडेंस से वो क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि उनको पता है भाई हेल्दी रहने के बेनिफिट्स क्या क्या हैं, तो आप भी हेल्दी रहें, ठीक है। इसके बाद है decrease in I M R. I M R का मतलब होता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है, इन्फेंट का मॉर्टेलिटी रेट। और एम एम आर का मतलब होता है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट। अच्छा जी, तो अगर आप अच्छे हेल्दी हैं, अगर कोई मदर अच्छे से एकदम बहुत ज्यादा हेल्दी है, बहुत ज्यादा मतलब हेल्दी है, ठीक है, तो क्या होगा, मदर जो है, अगर मदर हेल्दी है, ठीक है, तो ड्यूरिंग पार्चुरेशन, पार्चुरेशन के दौरान, ठीक है, पार्चुरेशन के दौरान कोई भी कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं आएंगी, कोई भी कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं आएंगी, ठीक है, क्योंकि वो हेल्दी है। और अगर मदर हेल्दी नहीं रहती है तो कॉम्प्लेक्सिटीज बढ़ जाती है, और कॉम्प्लेक्सिटी के रिजल्ट में या तो बच्चा मरेगा, है ना, या तो बच्चा खत्म हो जाएगा, या फिर मदर खत्म हो जाएगी। खत्म का मतलब डेथ, ठीक है। तो मदर अगर आपकी due to any kind of complexities, pregnancy के रिलेटेड कॉम्प्लेक्सिटीज में अगर वो आ जाती है, तो ये ही दो केस हमें मिलते हैं, ठीक है। तो अगर इन्फेंट मर जाता तो उसको हम बोलेंगे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, और अगर मदर मर जाती है तो उसको हम बोलते हैं मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है। चलो जी, और आजकल के इंसान बहुत ज्यादा बीमार पड़ते हैं, कम हेल्दी रहते हैं, क्योंकि आज के टाइम में जो वर्क एफिशिएंसी है वो भी कम हो गई है। इंसान घर बैठे बैठे ही काम कर लेते हैं, जैसे मैं भी आपको घर बैठे बैठे ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो फिजिकल वर्क बहुत कम हो गया है, जिससे कि फिजिकल हेल्थ पे इम्पेक्ट पड़ता है। हम्म हम्म और आज के इंसान तली चीजें भी बहुत ज्यादा खाते हैं, पहले लोग कम खाते थे। खैर ये सब चीजें बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये सब लाइफस्टाइल के अंदर में आता है, आप कैसा फूड खाते हो कि क्या करते हो। चलो जी, यहाँ तक आपके समझ में आ चुका है। और इसके बाद बात करते हैं हम लोग कि आप अच्छी हेल्थ को कैसे अचीव कर सकते हो, कैसे अचीव करेंगे अच्छी हेल्थ को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले है आपकी जो डाइट है वो हाइजेनिक होनी चाहिए, मतलब साफ सुथरी डाइट होनी चाहिए, ठीक है, साफ सुथरी और बैलेंस भी होनी चाहिए, मतलब उसके अंदर जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो बैलेंस होने चाहिए। जितना प्रोटीन चाहिए उतना प्रोटीन हो, जितना कार्ब चाहिए उतना कार्ब हो, जितना जो भी न्यूट्रिएंट चाहिए वो उतना ही होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं पर्सनल एंड कम्युनिटी हाइजीन, साफ सफाई। एक तो आप पर्सनली भी साफ सफाई से रहें और आपकी जो कम्युनिटी है वो भी साफ सफाई से ही रहनी चाहिए। ये नहीं है आप साफ रह लिया, चारों तरफ गंदगी पड़ी है तो काम चल जाएगा, नहीं।
चारों तरफ भी साफ सफाई होनी ही चाहिए। ओके, अच्छा जी, इसके बाद बात करते हैं रेगुलर एक्सरसाइज। अगर आप एक्सरसाइज करेंगे अच्छे से तो बहुत ज्यादा बेनिफिट है, ठीक है। एक रिसर्च के हिसाब से अगर आप एक्सरसाइज भी करेंगे तो आपके न्यूरॉन्स भी बढ़ जाते हैं, न्यूरॉन्स, ठीक है, न्यूरॉन इंक्रीज होंगे, पढ़ाई में ज्यादा मन लगेगा, आलस्य कम आएगा, अरे बहुत सारे बेनिफिट है भाई। इसके बाद बात करते हैं क्लीन ड्रिंकिंग वाटर। आप जो पानी पी रहे हो वो भी क्लीन होना चाहिए, साफ सुथरा होना ही चाहिए। ओके, इसके बाद बात करते हैं नॉलेज। अब आप इतना बायोलॉजी पढ़ रहे हो, आप लोगों को अवेयर कर सकते हो किसी बीमारी के बारे में, ठीक है, और उसके इफेक्ट क्या क्या पढ़ सकते हैं। तो आप जो एजुकेशन ले रहे हो उसका दूसरों को ना बेनिफिट मिलना ही चाहिए, ठीक है। तो नॉलेज होनी चाहिए किसी बीमारी के रिगार्डिंग। अगर आपके पास नॉलेज होगी तभी तो आप उससे दूर रहेंगे। लाइक that, अगर आपको पता है कि सांप बहुत खतरनाक होता है, तभी अब आपके पास नॉलेज है कि सांप खतरनाक है, तभी तो आप उससे दूर रहते हो। आपको पता है कि लॉइन खतरनाक है, तभी तो आप उससे दूर रहते हो। तो फिर जब आपको इतना सब कुछ पता है कि इन इन चीजों को करने से बीमारियां हो सकती हैं, तो इतनी नॉलेज होने के बावजूद भी आप अगर बीमार पड़ते हो तो इसके दोषी भी आप ही हो। आपसे कहा जा रहा है घर बैठ के पढ़ें तो घर बैठ के पढ़ें, ठीक है। कोरोना काल चल रहा है। इस वक्त बात करते हैं इम्यूनाइजेशन। देखिए जी, इम्यूनाइजेशन आपने ना नाइन्थ क्लास में ही पढ़ा होगा, खैर मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ। इम्यूनाइजेशन क्या होता है? इम्यूनाइजेशन इम्यूनाइजेशन में देखो सिंपली क्या होता है, आपकी बॉडी का जो इम्यून रेस्पॉन्स है वो जगा देना कैसे भी, भी किसी बीमारी के खिलाफ, ठीक है, या फिर आपके इम्यून इम्यून इम्यूनिटी को या फिर इम्यून पावर को बूस्ट कर देना। अब वो कैसे होगा, उसके दो टाइप हैं, आपको आगे पढ़ने को मिलेंगे, लेकिन मैं अभी थोड़ा सा बता रहा हूँ। इम्यूनाइजेशन का एक टाइप है पैसिव, एक टाइप है एक्टिव, ठीक है। पैसिव इम्यूनाइजेशन में हम क्या करते हैं, रेडीमेड एंटीबॉडी डालते हैं बॉडी के अंदर, और एक्टिव इम्यूनाइजेशन में को हम बोलते हैं वैक्सीनेशन, इसको हम बोलते हैं वैक्सीनेशन। I hope आप सभी बच्चों ने स्कूल में अपना वैक्सीनेशन करा लिया होगा, ठीक है। अच्छा, तो इम्यूनाइजेशन दो तरह का होता है, एक तो होता है पैसिव इम्यूनाइजेशन, एक होता है एक्टिव इम्यूनाइजेशन, ठीक है। और पैसिव इम्यूनाइजेशन को हम बोलते हैं, सिर्फ ये तो नॉर्मली इम्यूनाइजेशन ही होता है जिसमें हम प्लाज्मा डोनेट करते हैं या फिर प्लाज्मा ट्रांसप्लांट करते हैं, ठीक है, इसमें। जबकि जो आपका ये एक्टिव इम्यूनाइजेशन है इसको हम वैक्सीनेशन बोलते हैं। आप सभी जानते होंगे वैक्सीन क्या होता है, हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडी बनवा देता है। जो हमारा शरीर एंटीबॉडी बनाता है तो उसी को हम इम्यून रेस्पॉन्स बोलते हैं। खैर ये सब चीजें मैं आपको इस चैप्टर के सेकंड पार्ट में पढ़ाऊंगा जिसको हम बोलते हैं इम्यूनोलॉजी। इम्यूनोलॉजी में हम पढ़ेंगे सब, ठीक है, तो धैर्य रखें। इसके बाद आगे बात करते हैं, आपको वेक्टर को कंट्रोल करना आना चाहिए। वेक्टर क्या होते हैं सर? वेक्टर होते हैं आपके ऐसे एजेंट जो डिसीज को एक पर्सन से दूसरे में फैलाते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो यहाँ से बीमारी को किसी और पर्सन में फैलाएंगे, ठीक है। तो ऐसे जो भी आपके ऑर्गेनिज्म होंगे, है ना, मोस्टली इंसेक्ट्स होते हैं, आपने देखा होगा। तो ये जो फैलाते हैं बीमारी को इधर से उधर, उनको हम वेक्टर बोलते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया वेक्टर, ठीक है जी। हम्म ठीक है, इसको हम वेक्टर बोलते हैं, जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में बीमारी फैला दे, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम वेक्टर बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद कंट्रोल, अगर आप वेक्टर को कंट्रोल रखेंगे, मच्छर को ज्यादा नहीं फैलने देंगे, मक्खी को ज्यादा नहीं फैलने देंगे, तो अच्छी हेल्थ रहेगी, ठीक है। ये कुछ मैंने गिने चुने पॉइंट्स निकाले हैं, इनको आप जरूर से पढ़िएगा और नॉलेज में भी लाइए और लोगों को अवेयर भी कीजिए। हम्म अब बात करते हैं प्रॉपर डिस्पोजल ऑफ वेस्ट। अगर आपके घर में जो भी कूड़ा करकट है उसको आप अच्छे से डिस्पोज नहीं कर रहे हो तो भी बीमारियां फैल सकती हैं, क्योंकि इन वेस्ट के ऊपर फिर पैथोजन ग्रो करते हैं। जितना ज्यादा वेस्ट होगा उतना ज्यादा पैथोजन ग्रो करेंगे, ठीक है, पैथोजन उतने ही ग्रो करेंगे। अच्छा जी, यहाँ तक सब कुछ हो चुका है। अब हम बात करते हैं आपके सामने next topic, that is disease, ठीक है। तो अगर डिसीज की डेफिनेशन मैं आपको बताना चाहूं तो देखो, कोई भी ऐसी कंडीशन, ठीक है, या फिर आपकी बॉडी की कोई भी ऐसी स्टेट या कंडीशन, ठीक है, तो एनी फिजिकल और फंक्शनल चेंज, अगर आपकी बॉडी में कोई भी फिजिकल, बॉडी के अंदर या फिर आपके बॉडी के फंक्शन के अंदर कोई भी ऐसा चेंज आ रहा है जो पहले नहीं था, मतलब जब आप नॉर्मल थे तब वो नहीं था, और इस चेंज की वजह से आपको क्या हो रही है, डिस्कम्फर्टनेस हो रही है। इस चेंज की वजह से आपको क्या हो रही है, डिस्कम्फर्टनेस हो रही है, या फिर कोई भी डिसेबिलिटी हो रही है, तो उस कंडीशन को हम डिसीज बोलते हैं। देखिए, I am again repeating it, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। आपके फिजिकल, आपके अंदर कोई भी फिजिकल या फंक्शनल चेंज आ रहा है, आपके अंदर अगर कोई भी फिजिकल या फंक्शनल चेंज आ रहा है आपकी नॉर्मल स्टेट से, मतलब जब आप नॉर्मल थे उससे अलग आपके अंदर अगर कोई चेंज आ गया, तो अगर उस चेंज की वजह से आप डिस्कम्फर्टनेस फील कर रहे हो, आपको कंफर्ट फील नहीं हो रहा, या फिर आप कोई काम नहीं कर पा रहे हो उस चेंज की वजह से, तो उसको हम डिसीज बोलेंगे। डिसीज का सिंपल मीनिंग भी यही होता है, डिस मतलब अगेंस्ट, इसका मतलब होता है अगेंस्ट, और ईज मतलब होता है कंफर्ट, ठीक है, इसका मतलब होता है कंफर्ट। तो ऐसी कोई भी कंडीशन जो आपके कंफर्ट जोन से आपको बाहर ले जाए, ठीक है, उसको हम डिसीज बोलेंगे। यहाँ कंफर्ट जोन का मतलब सोफा सेट या स्लीप वेल के गद्दे पे सोने का मतलब नहीं है। यहाँ कंफर्ट का मतलब जब आपकी बॉडी अच्छे से काम नहीं कर पाए, ठीक है, तो उसको बोलेंगे हम।
ओके जी, तो आगे चलते हैं। इसके बाद इसके बाद बात करते हैं डिसीज। देखो दो तरह के हो सकते हैं, एक तो हो सकता है आपका इन्फेक्शियस डिसीज हो सकता है और एक आपका हो सकता है नॉन इन्फेक्टियस डिसीज, ठीक है। तो डिसीज दो तरह के हो सकते हैं, इन्फेक्टियस और नॉन इन्फेक्टियस। इन्फेक्टियस डिसीज को हम लोग कम्युनिकेबल डिसीज ही बोलते हैं, कम्युनिकेबल, ठीक है, इसको हम कम्युनिकेबल डिसीज बोल सकते हैं। और नॉन इन्फेक्टियस को हम लोग बोल सकते हैं नॉन कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, ठीक है जी। अच्छा जी, तो कम्युनिकेबल डिसीज वो होते हैं जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर हो जाएंगे, और नॉन इन्फेक्टियस वो होते हैं या फिर नॉन कम्युनिकेबल वो होते हैं जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर नहीं हो सकते, और जो ट्रांसफर हो जाएंगे, those diseases which can transfer या फिर spread from one person to another is called as infectious disease and this disease is known as non-infectious disease। Simple है भाई, क्या जिंदगी में। चलो, तो इन्फेक्शियस डिसीज का जो एग्जांपल मैं आपके सामने देने जा रहा हूं बहुत ही खतरनाक एग्जांपल है, that is AIDS. AIDS ऐसा है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर हो सकता है। And the next one is non infectious disease, और उसका एग्जांपल मैंने सामने दिया है कैंसर। ओके, अच्छा, अब देखो इन्फेक्शियस डिसीज ना दो तरह के हो सकते हैं। एक्चुअली मैं अपने हिसाब से तीन तरह के बता रहा हूं अपने हिसाब से, ठीक है। तो पहला हो सकता है इसमें कॉन्टाजियस, कॉन्टाजियस, ठीक है, और एक हो जाएगा इसमें नॉन कॉन्टाजियस, नॉन कॉन्टाजियस, ठीक है, और एक हो जाएगा सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज, ठीक है, एस टी डी। तो कॉन्टाजियस वो होता है जो बॉडी के, अगर दो बॉडी एकदम डायरेक्ट कांटेक्ट में आ रही है, जैसे मैंने किसी को छू दिया या फिर आ, मेरे सलाइवा के कांटेक्ट में कोई सीधा आ जाए, ठीक है, या फिर मैंने कोई पानी झूठा कर दिया फिर उसने वो पी लिया, ऐसा भी कुछ, ठीक है। और नॉन कॉन्टेक्ट से होता है जो इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट में, जैसे कि मेरे द्वारा यूज किया हुआ कोई भी क्लॉथ कोई और पहन ले, कपड़ा कोई और पहन ले मेरे कपड़ों को, तो मेरी स्किन में जो डिसीज होंगी क्या पता वो उसको भी हो जाए, तो ऐसे डिसीज को नॉन कॉन्टेजियस। और जो सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से फैलते हैं उसको हम बोलते हैं एस टी डी, ठीक है। हालांकि मैंने ये तीसरा पार्ट क्यों अलग से लिया है, तो देखिए भाई इसलिए लिया है क्योंकि ये थोड़ा सा अलग केस है और ये आपने रिप्रोडक्टिव हेल्थ में ही पढ़ा होगा। चलो कोई बात नहीं, एस टी डी जो है आपका वो आपके कॉन्टाजियस डिसीज के कांटेक्ट में आते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी बॉडी डायरेक्ट कांटेक्ट में ही आती है, ठीक है। तो इसका एक एग्जांपल एस टी डी हो सकता है कॉन्टाजियस का। कोई बात नहीं, जैसा आपको ठीक लगे ऐसा आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आप ये दो ही कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो ये एड्स है is a contagious disease, ठीक है, जबकि इन्फेक्टियस में आपके नॉन कॉन्टाजियस भी आ सकते हैं, लाइक मलेरिया, ठीक है, या फिर स्कैल्प में जो फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, फंगल इन्फेक्शन, वो भी इसी में आ जाएगा।
चलो कोई दिक्कत नहीं है, I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। डिसीज ये सब इजी टर्म है, इसलिए मैं ज्यादा इन पे डीप कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब आगे चलते हैं। हाँ, आपकी बॉडी अगर कोई भी ड्रग या अल्कोहल का एब्यूज करती है तो इससे भी आपकी हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ेगा, ठीक है। ड्रग और अल्कोहल का एब्यूज, सर ये एब्यूज क्या है? एब्यूज मतलब होता है आपको जो प्रिस्क्राइब किया गया है, प्रिस्क्राइब किया गया है उससे अलग जा करके उस लिमिट को पार करके अगर आप कोई चीज यूज करते हो, उस लिमिट को अगर आप क्रॉस कर गए तो उसको एब्यूज करना बोलते हैं, ठीक है। मतलब गलत यूज, जानबूझकर करते हैं एब्यूज, ठीक है। चलो इसके बाद बात करते हैं, आपके सामने मैं कुछ होमवर्क दे रहा हूं, that is the vaccines, ठीक है। तो वैक्सीन क्या होती हैं? जो बॉडी के अंदर इम्यून रेस्पॉन्स को जगाती है, मतलब कि एंटीबॉडी बनवाती है, एंटीबॉडी, ठीक है, एंटीबॉडी प्रोडक्शन, जो बॉडी के अंदर एंटीबॉडी प्रोडक्शन कराती है किसी भी बीमारी के खिलाफ। और आपको अभी से मैं क्लियर कर देता हूं, अलग अलग बीमारी के लिए अलग अलग एंटीबॉडी होती है, तो एंटीबॉडी स्पेसिफिक होती है, ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है। तो इसीलिए अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग वैक्सीन्स हैं। तो देखो भाई, मैंने यहाँ पे कुछ बीमारियों के नाम लिख रखे हैं, ठीक है, और इन बीमारियों के लिए कौन कौन सी वैक्सीन दी जाती है वो लिख रखी है यहाँ पे, ठीक है। उसके एब्रीविएशन मैंने यहाँ लिख रखी है, जैसे कि बी सी जी बहुत ही पॉपुलर है, सभी ने सुना होगा, एग्जाम में पूछ लिया हुआ है क्वेश्चन आपसे आपकी प्रीवियस करियर में। तो बी सी जी का फुल फॉर्म है बेसिलस कामेट ग्यूरिन, ठीक है। और ऐसी बीमारी जो पॉपुलर बीमारी जैसे कि टाइफाइड, टाइफाइड के लिए क्या यूज करते हैं? टैब वैक्सीन यूज करते हैं। टैब का फुल फॉर्म क्या है? Typhoid, paratyphoid A and B vaccine. Okay, I hope आप इस चीज को याद रखेंगे। टेटनस में एंटी सीरम है ना, ऐसे आप इसको याद कर लीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसकी पी डी एफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलो इसके बाद आगे चलते हैं और मैं आपको एक और लिस्ट देने जा रहा हूं जिसमें हम बात करेंगे बहुत सारे टेस्ट की, जो भी आप पढ़ेंगे, ठीक है, जो भी टेस्ट आप पढ़ेंगे उन सब की मैंने यहाँ पे जानकारी दे दी है। जैसे कि अलग अलग बीमारियां हैं उनके लिए कौन कौन से टेस्ट हम यूज करते हैं। मैंने पहले ही बताया मैं एग्जाम पर्पस के हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, तो ये सब जितनी भी चीजें हैं ये सब आपको सीधा याद कर लेनी है, ठीक है। जैसे कि स्किप्स टेस्ट किसके लिए, डिप्थीरिया के लिए, ठीक है, विडाल टेस्ट है आपका टाइफाइड के लिए, ठीक है, और एलिजा एड्स वगैरह, वी डी आर एल, ठीक है। ये ग्यारह टेस्ट हैं, ग्यारह के ग्यारह टेस्ट याद कर लीजिएगा, इससे बाहर क्वेश्चन जाएंगे नहीं। ओके जी, चलो जी, इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, कि कौन कौन सी टर्मिनोलॉजीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं भाई। इन्फेक्शन क्या होता है, ठीक है, बस यहीं तक ही पढ़ाऊंगा, ये इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज और पढ़ लीजिए, फिर खत्म हो जाएगा लेक्चर, ठीक है। उसके बाद फिर मैं एक लेक्चर आपका रिकॉर्ड करके डाल दूंगा बैक्टीरियल डिसीज का और एक डाल दूंगा वायरल डिसीज का, ठीक है जी। अच्छा, तो इन्फेक्शन क्या होता है? इन्फेक्शन होता है इन्वेजन या फिर ग्रोथ। इन्वेजन मतलब इन्वेड मतलब अंदर आ जाना, कोई चीज अगर बाहर से अंदर आ रही है तो उसको हम बोलते हैं इन्वेजन, ठीक है। तो इन्वेजन या फिर growth of pathogen in body, अगर बॉडी के अंदर इनका क्या हो जाए, इन्वेजन हो जाए या फिर ग्रोथ हो जाए बॉडी के अंदर। सिंपली अगर मैं आपको समझाऊं तो बॉडी के अंदर अगर किसी भी पैथोजन की एंट्री हो गई तो इस प्रोसेस को ही हम इन्फेक्शन बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है पैथोजन। पैथोजन क्या होते हैं? डिसीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, उन्हीं को जो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो बीमारियां फैलाते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट बात करते हैं वेक्टर क्या होते हैं। तो वेक्टर ऐसे जीव होते हैं जो कि ट्रांसमिट करते हैं डिसीज को बिना बीमार हुए। अगर वो खुद तो बीमार होंगे नहीं, लेकिन दूसरों के अंदर बीमारियां फैला देंगे, जैसे कि फीमेल एनोफिलीज मॉस्क्यूटो। क्या आपने कभी सुना है कि फीमेल एनोफिलीज मॉस्क्यूटो को मलेरिया हो गया है? सुना कभी आपने? नहीं, आपने नहीं सुना होगा भाई, क्योंकि ये वेक्टर है, ये खुद बीमार नहीं पड़ते, लेकिन अगर ये मॉस्क्यूटो हमें बाइट कर जाए तो इसके सलाइवा से वो पैथोजन हमारे शरीर के अंदर आ जाएगा, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कैरियर की। देखो भाई, वेक्टर और कैरियर थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें। पहली बात, ये बीमार नहीं पड़ते, कैरियर बीमार पड़ सकता है, ठीक है। दूसरा, a carrier of an organism, carrier is an organism who harbours the pathogen in its body and passes it on to someone else, और वो उसको किसी दूसरे के अंदर पहुंचा देता है। सर अच्छा, मैं इसका एग्जांपल देता हूं पहले तो। इसका एग्जांपल है हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई। अब ये चीजें आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, तो मैं ये चीजें आपके सामने क्लियर कर देता हूं, ठीक है, पहले ही क्लियर कर देता हूं, तो सुनिएगा ध्यान से। देखो भाई, वेक्टर, ठीक है, और कैरियर।
ध्यान से सुनिएगा, वेक्टर भी क्या करता है, पैथोजन को, किसको, पैथोजन को ट्रांसफर करा देगा एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म तक, ठीक है। अच्छा, और कैरियर भी यही काम कर सकता है, वो भी एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म तक क्या ट्रांसफर करा देगा, पैथोजन को ट्रांसफर कर देगा। But there is a difference, there is a difference and the difference is, देखो ये वेक्टर के अंदर क्या होता है ना, थोड़ा उसका चक्कर होता है लाइफ साइकिल का। हमने सुना होगा लाइफ साइकिल, लाइफ साइकिल, ठीक है। लाइफ साइकिल क्या होता है, बर्थ से लेकर डेथ तक का जो टाइम होगा, बीच में देखो जो है लाइन फेज भी आएगा, रिप्रोडक्शन भी करेगा वो, और वो बूढ़ा भी होगा, ठीक है। तो लाइफ साइकिल का कंसेप्ट आ जाता है यहाँ पे। तो देखो भाई, वेक्टर के अंदर तो वो अपने कोई सेक्सुअल या फिर एसेक्सुअल लाइफ साइकिल को क्या करेगा, कंप्लीट करेगा। इसके अंदर तो इसका लेना देना किससे है, लाइफ साइकिल से है। मतलब कि पैथोजन को अगर वेक्टर नहीं मिला, अगर पैथोजन को वेक्टर नहीं मिलता है तो उसकी लाइफ साइकिल पे दिक्कत हो सकती है। जबकि कैरियर के केस में ऐसा नहीं है। कैरियर के केस में उसको कोई लेना देना नहीं है किससे, लाइफ साइकिल से, ठीक है। जैसे कि हाउस फ्लाई, जो जिस पैथोजन को हाउस फ्लाई ट्रांसफर करता है उसका नाम है विब्रियो कॉलेरी, मतलब जो कॉलेरा बीमारी फैलाता है वो बैक्टीरिया, ठीक है, कॉलेरी, विब्रियो कॉलेरी, ठीक है। तो ये है विब्रियो कॉलेरी को ट्रांसफर करता है कौन, आ, आपका हाउस फ्लाई, ठीक है, हाउस फ्लाई। जबकि जो आपका इधर में अगर मैं एग्जांपल वो है female anopheles mosquito, anopheles mosquito, ये किसको ट्रांसफर करता है, ये ट्रांसफर करता है आपका प्लाज्मोडियम को, ये ट्रांसफर करता है जी प्लाज्मोडियम को, ठीक है, प्लाज्मोडियम, ठीक है। अच्छा, अगर प्लाज्मोडियम को फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो मिल जाता है तब तो ये अपनी सेक्सुअल लाइफ साइकिल को पूरा कर लेगा। लेकिन विब्रियो कॉलेरी को अगर हाउस फ्लाई नहीं भी मिलता है तब भी ये अपनी लाइफ साइकिल को क्या कर लेगा, पूरा कर लेगा, ठीक है, समझ में आया। तब भी इसकी लाइफ साइकिल क्या होगी, पूरी होगी, चाहे इसको हाउस फ्लाई मिले चाहे ना मिले। लेकिन अगर प्लाज्मोडियम को फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो नहीं मिला तो इसकी लाइफ साइकिल क्या रह जाएगी, अधूरी रह जाएगी। बाय चांस इसको फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो नहीं मिला तो इसकी लाइफ साइकिल भी अधूरी रह जाएगी, ठीक है। बस इतना ही समझा सकता हूं मैं इसके रिगार्डिंग। अगर समझ में आ गया होगा तो आप बहुत ही इंटेलिजेंट पर्सनैलिटीज में गिने जाओगे, ठीक है। चलो जी, खत्म करते हैं इस खेल को यहीं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो अगर आपने नहीं लिया है तो, मैंने दोबारा से दिखा दिया आपको, ठीक है। चलो चलो जी, इसके बाद बात करते हैं अपने और टर्मिनोलॉजीज की, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद हम आ गए हैं इधर। हम्म अब बात करते हैं इंक्यूबेशन पीरियड की। इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? तो देखो, आपके इन्फेक्शन से लेकर जब आपकी बॉडी में फर्स्ट सिम्टम आएंगे किसी भी बीमारी के, तो उसके बीच में जितना भी टाइम लगा है उसको हम बोलेंगे इंक्यूबेशन पीरियड। फॉर एग्जाम्पल, आपके अंदर इन्फेक्शन होता है एक मार्च को, ठीक है, एक मार्च को इन्फेक्शन हुआ, मतलब कि एक मार्च को आपने कुछ ऐसा गलत सलत खा लिया जिसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर कोई पैथोजन क्या कर गया, एंटर कर गया, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, आप तो खा पी के एकदम मस्त घूम रहे हो और दुनिया भर में हल्ला मचा रहे हो, भाई कोई दिक्कत नहीं है, हम तो देख आज ही गंदा सा खाना खा के आए फिर भी बीमार नहीं पड़े हम तो आज। चलो आप उस दिन बहुत उछल लिए, आप दो दिन उछल लिए, तीन दिन उछल लिए, लेकिन एक तारीख मैंने मान चलो ऐसी मैं रैंडम तारीख ले रहा हूं कोई भी, लाइक मैं ले लिया सिक्स मार्च, आपको उछलते उछलते पांच मार्च हो गए, लेकिन छह मार्च को आप कह रहे हो अरे भाई पता नहीं क्या हो गया, किसकी नजर लग गई, मुझे तो हेडेक आ रहा है, हेडेक, मुझे तो बीमारी हो गई, हेडेक हो रहा है, मेरे तो फीवर हो रहा है, है ना, मेरे शरीर में तो फीवर हो रहा है, मेरे सिर में तो दर्द हो रहा है, मेरे तो स्टमक में पेन हो रहा है। उस दिन आप अब ऐसे पड़े हो, पांच दिन आप उछल लिए खुशी खुशी कि भाई देख हमारी इम्यूनिटी कितनी भयंकर है। तो भाई यहाँ पे जो बात हो रही है, ये जो टाइम लगा है ना बीच में, ये यहां से लेकर यहां तक जो टाइम लगा है, इसी टाइम को हम बोलते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। I hope आप इसको याद रखेंगे, इतने तो स्मार्ट बच्चे हो आप लोग, ठीक है। तो इंक्यूबेशन पीरियड समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो कभी भी गलत सलत ना खाएं, उछले नहीं ज्यादा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं एपिडेमिक डिसीज की। तो एपिडेमिक डिसीज क्या होता है? ऐसी कोई भी बीमारी जो एक बार में बहुत ही लार्ज नंबर ऑफ पीपल को क्या कर दे, अफेक्ट कर दे, उनको बीमार कर दे। ऐसी कोई भी बीमारी जो एक बार में बहुत लार्ज नंबर ऑफ पीपल को क्या कर दे, अफेक्ट कर दे किसी भी एक कम्युनिटी में, तो उसको हम एपिडेमिक डिसीज बोलेंगे। जैसे ये कोविड, जिसकी वजह से आप ये क्लास ले रहे हो, ठीक है। इस तरह से कोविड नाइनटीन, ये बीमारी क्या था, चाइना के कोई हुआंग वुहांग सिटी था ना, वुहांग सिटी, वुहांग में फैला था। एक बारे में पूरे बहुत सारे यहाँ पर जितने भी लोग हैं सबको उन्होंने बीमार कर दिया। तो एक बार में उसने सबको बीमार कर दिया, इसलिए उसको क्या बोल दिया, एपिडेमिक डिसीज बोल दिया। तो एपिडेमिक डिसीज आपको समझ में आ गया होगा। Now the next is endemic disease. अब कुछ ऐसे एरिया होते हैं जो किसी बीमारी के लिए जाने जाते हैं कि भाई जैसे कि ये फलाना एरिया है, इसमें ये बीमारी तो कॉमन है, ठीक है ना। दिल्ली है, यहाँ पे तो डेंगू होता ही रहता है लोगों को, गंदगी ही इतनी क्या करें। तो ऐसी बीमारी को हम बोलेंगे एंडेमिक डिसीज, जो कि वहां के लोगों में नॉर्मली मिल जाती है, ठीक है। चलो एक मैं अपनी तरफ से बता रहा हूं जो आपने सुना भी होगा latest, and that is pandemic disease, and that disease is pandemic disease. तो देखो भाई पेंडेमिक डिसीज क्या होता है, जब एक बड़े एरिया से कोई बीमारी दूसरे बड़े एरिया में ट्रांसफर हो जाए, वही बीमारी पहले तो एक बड़े एरिया को उसने कवर किया, उसके बाद फिर किसी दूसरे बड़े एरिया में चली गई वो बीमारी, तो उस बीमारी को हम बोलेंगे पेंडेमिक डिसीज। अगेन इसका एग्जांपल अगेन कोविड नाइनटीन हो जाता है। क्यों? क्योंकि देखो ना चाइना से कितने सारे देशों में ये फैल गई बीमारी, इसलिए इसको एंडेमिक डिसीज बोलेंगे। Now the next is opsonization, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, आगे आपको काम में आएगी। तो ये एक ऐसी इम्यून प्रोसेस है हमारी जिसकी मदद से हम किसी भी फॉरेन सबस्टांस को या फिर कोई भी फॉरेन पैथोजन हमारे शरीर के अंदर आया है उसको रोक देंगे, उसके काम को रोक देंगे और उसका हम एलिमिनेशन करा देंगे। किसकी मदद से? फैगोसाइट्स की मदद से। हमारी बॉडी में इम्यून सेल में फैगोसाइट्स हैं, मैं आपको दो बता रहा हूं कौन कौन से हैं। एक तो है न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल और एक है मैक्रोफेज, ठीक है। ये सब आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, कोई बात नहीं दोबारा पढ़ा देंगे इन सबको इम्यून सेल्स में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है इन्फ्लामेशन। कभी आपके शरीर में फीवर आया है, हेडेक आया है, तो ये क्यों आया है? ये इसलिए आया है क्योंकि ये हमारी बॉडी की ऐसी प्रोसेस है जिसकी वजह से हम फाइट करते हैं किसके खिलाफ, उन सब चीजों के खिलाफ जो हमें नुकसान पहुंचा रही हैं। जैसे कि आपके शरीर में अगर पैथोजन एंटर कर जाता है, आपके शरीर में अगर कोई पैथोजन एंटर कर जाता है तो हमारा शरीर का जो टेम्परेचर है वो बढ़ने लग जाता है, बढ़ने लग जाता है। टेम्परेचर क्या होना है, बढ़ने लग जाएगा। क्यों? जिससे कि ये जो हीट जनरेट हो रही है वो किल कर दे किसको, पैथोजन को। पैथोजन को किसको, पैथोजन क्या कर दे, किल कर दे, इसीलिए हीट जनरेट हो रही है। खैर ये मैंने एक एग्जांपल दिया है, आगे बहुत एग्जांपल आएंगे इम्यूनोलॉजी में। ओके, तो I hope यहां तक आप सभी को समझ में आ गया होगा जो भी मैंने पढ़ाया है यहाँ पे, ठीक है। हम्म चलो जी, इसके बाद बात करते हैं कुछ कौन कौन सी कॉमन डिसीजेस। ये सब बात मैं अभी नहीं करूंगा, ये सब बात मैं लेक्चर टू में करूंगा, ठीक है। ये लेक्चर यहीं समाप्त होता है, इन सब की बातें हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, तो आज डेट है कितनी, फिफ्टीन ऑफ जनवरी, ठीक है। ये लेक्चर आपको मिल जाएगा आज ही, ठीक है। मैं खुद से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इतना ज्यादा एडिटिंग वगैरह आता नहीं है, पर देख लीजिएगा, काम चला लीजिएगा। चलो।